तो बच्चों देखिए फिर क्या हुआ इसमें, रत it was some time before the postmaster was able to leave his bed. कुछ समय बाद क्या हुआ, पोस्ट मास्टर को बहुत काफ़ी आराम मिल गया और वो अपनी खटिया से उठ खड़े हुए, यानी अब उनको काफ़ी आराम मिल गया, अब खटिया से वो उठने लगे थे, यानी इधर उधर टहलने लगे थे। नो मोर ऑफ दिस, उन्होंने कहा था अब हम यहाँ, अब हम इसको नहीं सहेंगे, नो मोर ऑफ दिस, अब यह मैं नहीं सह सकता। सेड विथ द डिसीजन, उन्होंने अब ये डिसीजन लिया, I must get a transfer, कि मुझे यहाँ से ट्रांसफ़र करा लेना चाहिए, क्योंकि वो बहुत परेशान हो गए थे, इसीलिए वो बीमार पड़ गए थे। He at once wrote off an application, उन्होंने एक एप्लीकेशन लिखी ऑफ फॉर ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, यानी वो अपना ट्रांसफ़र कराना चाहते तो उन्होंने, ठीक है, गवर्नमेंट को क्या लिखी, एक ट्रांसफ़र एप्लीकेशन लिखी, ठीक है। Ratan again look up her old place outside the door but she no longer heard the same old call. Ratan जो है अपने ही प्लेस पर बाहर बैठी हुई थी, ठीक है, डोर पर बाहर बैठी हुई थी, but she no longer heard the same old call, लेकिन उसको अब दोबारा पहले जैसी आवाज़ सुनाई नहीं देती थी। क्या थी पहले जैसी आवाज़ कि रतन कहाँ हो तुम, क्या कर रही हो, मतलब पोस्ट मास्टर आवाज़ लगाया करते थे ना, लेकिन बेचारे पोस्ट मास्टर बहुत परेशान हो गए थे, अब वो उसको उस तरह आवाज़ नहीं लगाते थे। She would sometime keep inside furtively to find the postmaster sitting on his chair. कभी कभी वो अंदर आकर के जल्दी से देखती कि पोस्ट मास्टर क्या कर रहे हैं। जब वो आती अंदर तो देखती पोस्ट मास्टर कभी अपनी चेयर पे बैठे हैं और कभी कभी अपनी खटिया पे लेटे हुए हैं। जब रतन उनकी कॉल का इंतज़ार करती, while, while Ratan was awaiting her call, जब रतन उनकी कॉल का इंतज़ार करती, द पोस्ट मास्टर, जबकि रतन जो है उनकी कॉल का इंतज़ार कर रही थी कि वो मुझे बुलाएं, और जबकि पोस्ट मास्टर किसका इंतज़ार कर रहे थे कि ये एप्लीकेशन का कब जवाब आए, कि मुझे यहाँ से सर कब जाना हो, मतलब पोस्ट मास्टर जो यहाँ से जाने का इंतज़ार कर रहे थे और रतन जो है उनकी आवाज़ का इंतज़ार कर रही थी कब वो मुझको आवाज़ लगाएं। आखिरकार क्या हुआ, एट लास्ट फॉर एक सप्ताह बाद the call did come on evening, शाम को एक आवाज़ आई। Ratan rush into the room, Ratan जो है बहुत तेज़ दौड़कर रूम की तरफ भागी। वर you calling मी दादा, क्या आपने मुझे बुलाया दादा? The post master ने कहा, I am going to tomorrow, I am going away tomorrow, मैं यहाँ से जा रहा हूँ रतन कल। उसने कहा कहाँ जा रहे हैं आप दादा? उसने कहा कि मैं अपने घर जा रहा हूँ। आप कब आएंगे, लौट कर कब आएंगे? I am not coming back, मैं दोबारा वापस नहीं आऊँगा। रता, Ratan ask no other question. जब उसने ये बात सुनी कि ये दादा ने ये बात कहा मैं कभी नहीं आऊँगा, तो रतन ने फिर उसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं किया। फॉर ए लॉन्ग टाइम, काफ़ी लंबे समय तक, neither of them spoke another word, दोनों ने एक दूसरे से बातचीत नहीं की, यानी दोनों लोग एकदम शांत हो गए, एक दूसरे से बात नहीं की। The lamp went on dimly burning, और जो लैंप जो है बहुत ही डिम डिम जलता रहा। ठीक है, पूरी एकदम कहानी है, सुन-, ध्यान से सुनिएगा। आफ्टर ए वाइल, कुछ देर बाद क्या हुआ, रतन रोज, रतन उठी and went off the kitchen, और किचन में गई एंड प्रिपेयर मील, और उसने खाना तैयार किया किसके लिए, पोस्ट मास्टर के लिए, क्योंकि सुबह निकलने वाले थे वो। Many new things had entered in her little brain, उसके दिमाग में बहुत सारी बातें आ रही, पता नहीं वो छोड़कर क्यों जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, मतलब क्या बात हो गई है, बहुत सारी चीज़ें उसके दिमाग में आ रही जब वो किचन में खाना बना रही थी। When the postmaster had finish her supper, जब पोस्ट मास्टर ने अपना खाना सपर कर लिया, सपर में जब अपना खाने को ख़त्म कर दिया, फिर क्या हुआ? The girl suddenly ask, जब उन्होंने अपना खाना खा लिया तो उसने उनसे क्वेश्चन किया, दादा will you take me to your home, क्या दादा आप मुझे अपने घर ले चलेंगे? The post master हंसने लगे, कह what an idea, अरे ये क्या बात है, उन्होंने मतलब कहा what an idea, कितना अच्छा आइडिया है। The whole night the postmaster laughing reply haunted her, सारी रात पोस्ट मास्टर जो है उसके आंसर पर, मतलब उसके क्वेश्चन पर वो हँसते रहे कि कैसा अजीब उसने क्वेश्चन किया, what an idea, मतलब कैसा आइडिया उसका। On getting up in the morning, ठीक, जब वो सुबह को तैयार हुए, the postmaster found his bath ready, जब वो सुबह उठकर तैयार हुए उन्होंने देखा कि उनका नहाने का पानी तैयार है। After the bath came a call of Ratan, ठीक है, मतलब वो उन्होंने मतलब पोस्ट मास्टर ने उनको बुलाया भी नहीं था, Ratan को बुलाया भी नहीं था, मतलब ऐसे डेली Ratan को बुलाते थे मेरा पानी तैयार कर दो मुझे नहाना है। आज उनके सुबह उठने से पहले उनका पानी तैयार था। She entered noiselessly, वो बिना आवाज़ के अंदर आई, and looked silently into her master face, और बड़ी गौर से अपने मास्टर के चेहरे की तरफ देखने लगी कि वो कुछ ऑर्डर करे या कुछ मुझसे काम बताए। The master said, master ने कहा, क्या कहा, you need not be anxious about your going away, तुम्हें जो है चिंता करने की ज़रा भी ज़रूरत नहीं है मेरे जाने से, ठीक है Ratan, ठीक है। I shall tell my successor, यहाँ पर जो दूसरा पोस्ट मास्टर आएगा मैं, मैं उससे बता दूंगा कि वो तुम्हारी देखभाल करेगा। This word were kindly mean, ठीक है, मेरे, मैं, मैं उसको ये सारी चीज़ें बता करके चला जाऊंगा और वो तुम्हारी देखभाल करेगा। No doubt but she incredible are the ways of womanhood, लेकिन ये बात उसको बिल्कुल नहीं जमी, वो नहीं चाहते थी पोस्ट मास्टर उसको छोड़ के जाए, उसको ये बात बिल्कुल नहीं जमी, इस तरीके का पोस्ट मास्टर का कहना। फिर क्या हुआ, Ratan burst out weeping and said no no, Ratan जो है रोने लगी, उसने कहा नहीं नहीं आप ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। You not tell to anyone anything about, you need not tell anybody anything at all about me, आपको किसी को मेरे बारे में कोई भी चीज़ बताने की ज़रूरत नहीं है। I don't want to stay here, मैं अब यहाँ रुकना नहीं चाहती। The postmaster dumbfounded, postmaster जो है बहुत हक्का बक्का रह गए उसके इस जवाब पर कि उसने ये कहा कि मुझे अब किसी ज़रूरत नहीं और मैं यहाँ रहना भी नहीं चाहती, मतलब बहुत रो रही थी बेचारी। He had never seen Ratan like this before, उन्होंने Ratan को इस तरह से पहले कभी नहीं देखा था। The new incumbent duly arrived, जब नया पोस्ट मास्टर आ गया, एंड The Postmaster, और पोस्ट मास्टर ने उसको सारी चीज़ें बता दी। फिर पोस्ट मास्टर अपने जाने के लिए तैयारी करने लगे, डिपार्टमेंट जाने की तैयारी करने लगे। Just before starting the called Ratan, मतलब जाने से पहले उन्होंने Ratan को बुलाया एंड सर उससे कहा here is something for you, मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ। He brought out out from his pocket, उन्होंने अपनी जेब से कुछ पैसे निकाले and the whole his month salary, अपनी पूरी मंथ सैलरी मतलब एक महीने की सैलरी में से उन्होंने उसको कुछ दे दिया और बाकी जो बचा उन्होंने उसका ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस लगा दिया, यानी जाने का किराया लगा दिया।
Then Ratan fell at his feet and cried. Ratan क्या हो गया, उसके पैर के पास आकर के रोने लगी। ओ दादा, प्रे आई प्रे यू, मैं आपके पैर पड़ती हूँ, डोंट गिव मी एनीथिंग, मुझे कोई भी चीज़ नहीं चाहिए आपसे। Don't in any way trouble about me, आपको मेरे बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। And then she ran away out of sight, और वो बाहर जा करके बहुत ही रोने लगी बाहर जा करके। The postmaster heaved a sigh, postmaster ने गहरी सांस ली। टुक अप his carpet, उन्होंने अपना कारपेट बैग उठाया और अपना अम्ब्रेला उठाया, अपने शोल्डर पर बैग को टांगा और धीरे धीरे बोट के पास जाने लगे। When the boat was under way, जब बोट जो है रास्ते में थी, एंड द रेन सोलन, और जो है रेन जो है बहुत तेज हो गई, रिवर स्लिड, और रिवर जो नदी थी स्लिड, पानी गोल गोल घूम रहा था, and sobbed at her brows, ठीक है, और वो उसके चेहरे की तरफ देख रहे थे कि वो सिसक सिसक कर रो रही है। The postmaster felt a pain in heart, postmaster को बहुत ही दुख हुआ, उनके दिल में बहुत ही दुख महसूस हुआ उनको कि बेचारी वो जो Ratan थी वो बहुत ही मायूस थी मेरे जाने से। द ग्रीफ, बहुत ही उदास हो गए वो। Striking face on a village girl, उन्होंने देखा कि जो है विलेज जो गर्ल थी, जो पुअर गर्ल थी, जो ऑर्फन लड़की थी, उसके चेहरे पर बहुत ही उदासी थी। Seemed for him the great unspoken pervading grief of mother earth herself. तो क्या हुआ, उन्होंने देखा कि जो विलेज गर्ल थी, seemed for him a great unspoken pervading, कि वो जो लड़की थी उनके लिए बहुत ही अनस्पोकन, अनस्पोकन परवेडिंग, परवेडिंग मीन्स क्या होता है, स्पीड आउट एवरीवेयर, बहुत ही वो सर्वव्यापी थी। Grief of mother earth herself, मतलब वो ऐसा उनसे उसका रिश्ता हो गया था जैसे कि वो उसकी इस दुनिया में दूसरी मदर थी या उसकी माता के समान वो हो गई थी। एट वन टाइम क्या हुआ फिर दोबारा, he had impulse, he had impulse go to back, फिर उनके दिमाग में ये लालसा आई, स्ट्रॉन्ग डिजायर आई कि वो वापस लौट जाए, एंड ब्रिंग हर अवे, कि वो अपने रास्ते से वापस लौट जाए। But already the village was left behind, लेकिन वो गांव से काफ़ी दूर आ चुके थे। So the traveller consoled himself, फिर उन्होंने अपने आप को सांत्वना प्रदान की, यानी उन्होंने अपने आप को बहुत ही सिंपैथी जताई अपने आप के ऊपर। क्या कहा उन्होंने अपने आप से, विद फिलोसफिकल रिफ्लेक्शन, कि ये बहुत ही फिलोसफिकल रिफ्लेक्शन है, उन्होंने अपने आप को थोड़ी सांत्वना प्रदान की। ऑन the numberless, कि दुनिया में बहुत सारे लोग मिलते हैं एक दूसरे से और एक दूसरे से लोग बिछड़ जाते हैं दुनिया में, यानी उन्होंने अपने आप से कहा कि दुनिया में बहुत लोग मिला करते हैं या बहुत लोग बिछड़ते हैं और लोग कभी कभी मर जाते हैं और कभी कभी जीते हैं। फ्रॉम which none returns, और कभी कभी लोग मर के वापस भी नहीं आते। दुनिया का नियम है, such is the way of the world, ये संसार का नियम है कि लोग एक दूसरे से बिछड़ते हैं, मिलते हैं, बिछड़ते हैं, गम आती हैं, खुशियाँ आती हैं। तो अपने आप को ये बताने लगे।
But Ratan had no philosophy, लेकिन Ratan ये बिल्कुल नहीं सोच रही थी। She was wondering about the post office, वो पोस्ट ऑफिस के इर्द गिर्द घूम रही थी। In a flood of tears, और अपने आंखों में बहुत सारे आंसू लिए थी। It may be that she had still lurking hope, शायद उसके मन में अब भी ये लालसा थी, अब भी ये इच्छा थी। In some corner of her heart, उसके दिल में ये कहीं एक जगह थी कि दैट हर दादा, कि उसके दादा वुड रिटर्न, एक ना एक दिन लौट करके ज़रूर आएंगे। अलास, अलास में क्या होता है, बेचारी। For the foolish human heart, कि इंसान का दिल कितना ही बे-, वो फुलिश होता है, मतलब कितना ही मूर्ख होता है कि, कि लोगों का भरोसा किया करता है कि एक ना एक दिन इंसान लौट करके ज़रूर आएगा। लोग ये भी सोचते हैं इंसान मर जाता है तो एक ना एक दिन वापस लौट करके ज़रूर आएगा, लेकिन ऐसा कभी नहीं होता। जो चला जाता है वो चला जाता है, कभी वापस नहीं आता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये स्टोरी बहुत ही अच्छी लगी होगी। Rabindranath Tagore की स्टोरी है, तो बहुत ही अच्छी स्टोरी आप लोग को लगी होगी। तो आप लोग भी इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करें और जो वर्ड मीनिंग आप, मैंने आपको दी, वर्ड मीनिंग को लर्न, ठीक है, रिमेंबर करने की, याद करने की अच्छे से कोशिश करें और इसी तरह आप लोग भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करें। Okay, thank you very much.